हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी पॉइंट में। आज इस वीडियो में हम 18th जून के current affairs डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए हमारा पहला question, who became the chairman of Microsoft? तो माइक्रोसॉफ्ट के अभी चेयरमैन कौन बने हैं? देखिए यहाँ पर ऑप्शन में है Satya Nadella, Steve Ballmer, John Thompson या नॉन ऑफ these. तो सही आंसर हो जाएगा सत्या नाडेला। तो ये जो सत्या नाडेला हैं ये अभी माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ थे, तो अभी ये चेयरमैन बन चुके हैं। सॉरी, सत्या नाडेला अभी बन चुके हैं चेयरमैन। तो सत्या नाडेला कब बने थे ये? ये बने थे 2014 में। तो इनसे पहले जो सीईओ थे वो थे स्टीव बाल्मेर। और जॉन थॉम्पसन जो हैं ये अभी माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन थे, तो इनके जगह अभी सत्या नाडेला बन चुके हैं माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन। और जो जॉन थॉम्पसन है ये अभी बन चुके हैं माइक्रोसॉफ्ट के डायरेक्टर। ठीक है, तो देखिए ये जो माइक्रोसॉफ्ट है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है वाशिंगटन। ठीक है, तो ये हैं सत्या नाडेला, ये बन चुके हैं माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन। फिर देखिए next question, World Day to Combat Desertification and Drought celebrated on which day? तो World Day to Combat Desertification and Drought ये मनाते हैं सेवनटीन्थ जून को। ठीक है, सेवनटीन्थ जून को मनाते हैं World Day to Combat Desertification and Drought. तो देखिए इस साल जो है इसका थीम क्या था? इसका थीम था restoration land recovery we build back better healthy land. ठीक है, तो restoration land recovery we build back better healthy land. तो ये जो है इस साल जो इसका थीम है। ठीक है, सिंपली हमें याद रखना है रिस्टोरेशन लैंड रिकवरी। ठीक है, तो देखिए इसको मनाते हैं हम सेवनटीन्थ जून को। तो ये फर्स्ट मनाया गया था 1994 से स्टार्ट हुआ है। ठीक है, तो इसको डिक्लेयर किसने किया था? UNGA, United Nations General Assembly. इसने जो है World Day to Combat Desertification and Drought को मनाने के लिए पहले डिक्लेयर किया था। फिर देखिए Who addressed fifth edition of VivaTech held in Paris? तो विवाटेक जो इसका फिफ्थ एडिशन हुआ है पेरिस में, इसको एड्रेस किसने किया था? तो देखिए इसको एड्रेस किया थे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, ठीक है, नरेंद्र मोदी, इन्होंने जो है यहाँ एड्रेस किया था। फिर देखिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ स्पेन, ये यहाँ पर चीफ गेस्ट थे, तो ये कौन है? प्राइम मिनिस्टर ऑफ स्पेन, ये हैं पेड्रो सांचेज, ठीक है, पेड्रो सांचेज। और प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस, ये भी यहाँ पर चीफ गेस्ट थे, ये कौन है? इमानुएल मैक्रॉन, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो नरेंद्र मोदी ने पूरे वर्ल्ड को इन्वाइट किया है इंडिया में इन्वेस्ट करने के लिए, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और, और ये जो है विवाटेक का हर साल पेरिस में आयोजित होता है। फिर देखिए which of the following host conference of BRICS network universities 2021। तो ब्रिक्स नेटवर्क कॉन्फ्रेंस यूनिवर्सिटीज 2021 जो हुआ है, तो इसको होस्ट किसने किया? इसको होस्ट किया है आईआईटी मुंबई, ठीक है, आईआईटी मुंबई ने जो है इसको होस्ट किया है। तो देखिए जो 2021 में, 2021 में जो थर्टीन्थ एडिशन ऑफ ब्रिक्स होगा, ये कहाँ पर होगा? ये होगा इंडिया में, ठीक है, इंडिया में थर्टीन्थ ब्रिक्स जो होगा ये इंडिया में होगा, इंडिया इसका चेयरमैनशिप करेगा। तो ये जो कॉन्फ्रेंस हुआ था, इस कॉन्फ्रेंस का थीम क्या था? इसका थीम था इलेक्ट्रिक मोबिलिटी। इलेक्ट्रिक मोबिलिटी जो है इसका, इस कॉन्फ्रेंस का थीम था। तो देखिए ये जो ब्रिक्स है इसमें टोटल 5 कंट्री है। कौन-कौन है वो? एक है ब्राज़ील, तो बी से हो गया ब्राज़ील, फिर आर से रुसिया, फिर आई से इंडिया, सी से चाइना और एस से साउथ अफ्रीका, ठीक है। तो ये 5 कंट्री ब्रिक्स में मेंबर हैं। तो ये जो 2021 में इसका थर्टीन्थ एडिशन ये कहाँ पर होगा? इंडिया में होगा, ठीक है, और इंडिया इसका चेयरमैनशिप करेगा। फिर देखिए what amount did ADB bank signed to improve transport connectivity and facilitate industrial development in the Chennai Kanyakumari industrial corridor in Tamil Nadu. तो देखिए तमिलनाडु में जो चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर और transport connectivity and facilitate industrial development के लिए एशियन डेवलपमेंट bank ने टोटल 484 मिलियन यूएस डॉलर का साइन किया है। तो इसमें जो टोटल है 590 किलोमीटर स्टेट वे बनाया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर ये जो एडीबी है, एडीबी का फुल फॉर्म क्या है? एशियन डेवलपमेंट bank, ठीक है। तो इसमें जो है टोटल 68 मेंबर कंट्री है, जिसमें 49 जो है एशिया पैसिफिक रीजन से इसके मेंबर हैं। तो जो एडीबी है, एडीबी के अभी प्रेसिडेंट कौन है? मासासुगा, मासासुगा आसाकावा, ठीक है। तो सिंपली आसाकावा याद रखना है। मासासुगा आसाकावा जो है इनका फुल नेम है। तो ये अभी प्रेसिडेंट हैं किसके? एशियन डेवलपमेंट bank के, ठीक है। तो ये है एशियन डेवलपमेंट bank. तो चलिए देखते हैं next question. Union cabinet approved deep ocean mission proposed by which ministry? तो देखिए यहाँ पर जो डीप ओशन मिशन इसको अप्रूव किया गया है यूनियन कैबिनेट के द्वारा। तो इस ये किसने प्रपोज किया था? इसको प्रपोज किया था मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ Sceince, ठीक है। तो इसके मिनिस्टर कौन है? इसके मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, ठीक है। तो ये जो है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ Sceince के मिनिस्टर हैं, इन्होंने प्रपोज किया है डीप ओशन मिशन, ठीक है। तो ये जो डीप ओशन मिशन है इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव है to explore the deep ocean resources. तो डीप ओशन में जो रिसोर्स हैं उनको एक्सप्लोर करने के लिए और जो टेक्नोलॉजी को डेवलप करने के लिए ये जो डीप ओशन मिशन लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो इसके कौन है? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ Sceince ने इसको प्रपोज किया था। तो डॉक्टर हर्षवर्धन जो है ये है मिनिस्टर ऑफ अर्थ Sceince, ठीक है। फिर देखिए next question, recently which insurance gets insurance broking licence? तो इंश्योरेंस ब्रोकिंग लाइसेंस अभी किसको दिया गया है? तो ये मिला है पॉलिसी बाजार को, ठीक है। पॉलिसी बाजार डॉट कॉम जो है इसको मिला है इंश्योरेंस ब्रोकिंग लाइसेंस, ठीक है। तो ये किसने दिया है? इसको दिया है I R D A I, ठीक है, I R D A I. तो देखिए I R D A I जो है इसका फुल फॉर्म है insurance, insurance regulatory and development authority of India, ठीक है, insurance regulatory and development authority of India, इसने जो है पॉलिसी बाजार को ब्रोकिंग लाइसेंस दिया है। तो देखिए ये जो पॉलिसी बाजार है इसके सीईओ कौन है? यशीष दहिया, ठीक है, यशीष दहिया जो है इसको, इसके सीईओ हैं। इसका फाउंडेशन कब हुआ था? 2008 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? गुरुग्राम, हरियाणा के गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। और ये जो I R D A I, इसके जो चेयरमैन कौन है? सुभाष चंद्र खुंटिया। सुभाष चंद्र खुंटिया जो है ये I R D A I के चेयरमैन है। फिर देखिए, according to SIPRI year book 2021 India possessed how many warheads. तो सिप्री ईयर बुक के अनुसार इंडिया में कितने वारहेड हैं? तो इंडिया में टोटल जो 156 वारहेड हैं। तो देखिए यहाँ पर, तो चाइना में कितने हैं? चाइना में है 350 और पाकिस्तान में है 165। तो पाकिस्तान जो है ये हमसे आगे है, हमारे पास है 156 और पाकिस्तान के पास है 165, ठीक है। तो जो सिप्री है, सिप्री का फुल फॉर्म क्या है? सिप्री का फुल फॉर्म है Stockholm, Stockholm International, Stockholm International Peace Research Institute, Peace Research Institute जो है सिप्री का फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है ओस्लो नॉर्वे में, ओस्लो नॉर्वे, ठीक है। और इसको, इसका फाउंडेशन हुआ था 1966 में, ठीक है। तो इसके मुताबिक जो 9 ऐसे न्यूक्लियर आर्म्ड स्टेट हैं, न्यूक्लियर आर्म्ड स्टेट ये कौन-कौन है? एक है यूएस, यूके, रूसिया, फिर है फ्रांस, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया। ये जो हैं ये 9 न्यूक्लियर आर्म्ड स्टेट हैं सिप्री के मुताबिक, ठीक है।
तो ये देखिए सिप्री ईयर बुक 2021। फिर देखिए defence minister approves support of how many rupees to iDEX DIO. तो जो आईडेक्स DIO ये क्या है? ये है innovation for, innovation for defence excellence, defence, फिर DIO क्या है? डिफेंस इनोवेशन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इनोवेशन डिफेंस एक्सीलेंस, फिर डिफेंस इनोवेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसको अभी डिफेंस मिनिस्टर जो हैं राजनाथ सिंह, इन्होंने अभी इसको 498.8 करोड़ रुपीस अप्रूव किया है, ठीक है। फिर देखिए central government's project zero two for India related to which of the following. अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रोजेक्ट जीरो टू फॉर इंडिया जो है लॉन्च किया है, तो ये किससे रिलेटेड है? ये जो है रिलेटेड है मेडिकल ऑक्सीजन प्रोडक्शन के लिए, ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ मेडिकल ऑक्सीजन। तो इसमें क्या होगा, मेडिकल अभी जो कोविड पेंडेमिक चल रहा है तो उसमें ऑक्सीजन की बहुत शॉर्टेज है, तो उसको पूरा करने के लिए जो ये project zero two for India launch हुआ है, जिसमें मेडिकल ऑक्सीजन का प्रोडक्शन होगा। अभी कहा जा रहा है कि कोविड का जो थर्ड वेव आएगा तो इसके लिए ये प्रिपरेशन चल रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहीं पर ये वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको ये पसंद आया तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।